तो pf मेंबर्स ने जिस कंपनी से रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट का पूरा पैसा कैसे निकलेगा, ये बताने से पहले मैं आपको कुछ जानकारियां बता देता हूं और इस सवाल के जवाब को समझने के लिए आपको ये जानकारियां पता होनी चाहिए। तो और क्यों नहीं निकाल पाएंगे, इस बात का जवाब मैं वीडियो के शुरू में आपको बता चुका हूं। अगर आपने ध्यान से सुना है तो मैंने ये कहा था। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, काफी सारे pf मेंबर्स ऐसे हैं जो हर थोड़े समय बाद अपनी जॉब चेंज कर देते हैं, यानी कि अभी वो जिस कंपनी में जॉब कर रहे हैं उस कंपनी से रिजाइन देकर तुरंत बाद एक दूसरी जॉब ज्वाइन कर लेते हैं। अब ऐसा करने में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक pf मेंबर्स का ये सवाल था कि अगर कोई pf मेंबर्स एक कंपनी से जॉब छोड़ने के तुरंत बाद दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर लेता है तो pf मेंबर्स ने जिस कंपनी से रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट का पैसा कैसे निकलेगा। तो आज के इस वीडियो में हम इस सवाल को और इस सवाल के जवाब को डिटेल में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो pf मेंबर्स ने जिस कंपनी से रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट का पूरा पैसा कैसे निकलेगा, ये बताने से पहले मैं आपको कुछ जानकारियां बता देता हूं और इस सवाल के जवाब को समझने के लिए आपको ये जानकारियां पता होनी चाहिए। तो होता यह है कि अगर कोई pf मेंबर्स अपनी जॉब छोड़ता है और जॉब छोड़ने के बाद वो अपने pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालना चाहता है, तो जॉब छोड़ने के बाद pf अकाउंट का पूरा पैसा निकालने के लिए उस pf मेंबर्स को दो महीने का इंतजार करना पड़ेगा। यानी कि जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद ही वो pf मेंबर्स अपने pf अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकता है। इसी के साथ अगर किसी pf मेंबर्स ने एक से ज्यादा कंपनी में जॉब की है तो ऐसी कंडीशन में pf का पूरा पैसा निकालने के लिए जो फुल एंड फाइनल क्लेम होता है वो क्लेम उसी कंपनी के pf अकाउंट से हो सकता है जिस कंपनी में pf मेंबर्स ने सबसे आखिरी बार जॉब की है। यानी कि मान लीजिए किसी pf मेंबर्स ने तीन कंपनियों में जॉब की है तो ऐसी कंडीशन में फुल एंड फाइनल क्लेम तीसरी कंपनी के pf अकाउंट से ही हो सकता है। तो ये थी वो जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए। लेकिन अब हम बात करते हैं कि अगर किसी pf मेंबर्स ने एक कंपनी से रिजाइन दे दिया है और तुरंत बाद एक दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर ली है, तो जिस कंपनी से pf मेंबर्स ने रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट का पूरा पैसा कैसे निकलेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर ये क्लियर कर देता हूँ कि अगर आप एक कंपनी से रिजाइन देने के तुरंत बाद एक दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर लेते हैं तो ऐसी कंडीशन में जिस कंपनी से आपने रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट का पूरा पैसा अभी आप नहीं निकाल पाएंगे। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि उस पैसे को आप कभी नहीं निकाल पाएंगे, बल्कि मैं आपसे ये कह रहा हूं कि जब तक आप दूसरी कंपनी यानी कि जिस कंपनी में अभी आपने जॉब ज्वाइन की है उस कंपनी में जब तक आप जॉब कर रहे हैं तब तक तो आप पुरानी कंपनी के pf अकाउंट का पूरा पैसा नहीं निकाल पाएंगे। और क्यों नहीं निकाल पाएंगे, इस बात का जवाब मैं वीडियो के शुरू में आपको बता चुका हूं। अगर आपने ध्यान से सुना है तो मैंने ये कहा था कि अगर किसी pf मेंबर्स ने एक से ज़्यादा कंपनी में जॉब की है तो ऐसी कंडीशन में फुल एंड फाइनल क्लेम उसी कंपनी के pf अकाउंट से हो सकता है जिस कंपनी में pf मेंबर्स ने सबसे आखिरी बार जॉब की है। अब यहाँ हुआ यह है कि pf मेंबर्स ने एक कंपनी से जॉब छोड़ने के तुरंत बाद एक दूसरी कंपनी में जॉब ज्वाइन कर ली है, तो ऐसी कंडीशन में epfo के सिस्टम के हिसाब से उस pf मेंबर्स की सबसे आखिरी कंपनी वो होगी जिस कंपनी में pf मेंबर्स ने अभी जॉब ज्वाइन की है, और जिस कंपनी में pf मेंबर्स ने अभी जॉब ज्वाइन की है उस कंपनी के pf अकाउंट से वो pf members full and final claim नहीं कर पाएगा, क्योंकि उस कंपनी में अभी वो जॉब कर रहा है और जॉब करते हुए फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं हो सकता। और जिस कंपनी से pf मेंबर्स ने रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट से तो फुल एंड फाइनल क्लेम ही नहीं हो सकता। तो अब आप ही सोचिए, अगर दोनों pf अकाउंट से फुल एंड फाइनल क्लेम नहीं हो सकता है तो pf का पूरा पैसा कैसे निकलेगा। अब ये तो मैंने आपको बताया है कि ऐसी कंडीशन में पुरानी कंपनियों के pf अकाउंट का पूरा पैसा नहीं निकलेगा, लेकिन अब मैं आपको बताता हूं कि आखिर वो पैसा कैसे निकलेगा। तो देखिए, जिस कंपनी से अभी आपने रिजाइन दिया है उस कंपनी के pf अकाउंट से अभी आप एडवांस क्लेम करके कुछ पैसा निकाल सकते हैं। बाकी का जो पैसा बचेगा उस पैसे को आप तब निकाल पाएंगे जब आप दूसरी कंपनी से जॉब छोड़ेंगे, तब आप pf ट्रांसफर करके फुल एंड फाइनल क्लेम करेंगे तो आपको दोनों कंपनियों के pf अकाउंट का पूरा पैसा मिल जाएगा और इस तरह से आप अपने pf अकाउंट का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। बाकी आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो के जरिए बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।